ओम शांति। आज 29 अप्रैल 2023 हम सुन रहे हैं साकार हिंदी मुरली आज के महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा बोले, मीठे बच्चे, श्रीमत ही श्रेष्ठ बनाएगी, परमत व मनमत श्रापित कर देगी, इसलिए श्रीमत को कभी भी भूलो मत। ये बाबा का ऑर्डिनेंस भी है, बाबा का नॉलेज भी है। प्रश्न, शतप्रधान पुरुषार्थी कौन और तमोप्रधान पुरुषार्थी कौन, दोनों का अंतर क्या होगा? उत्तर, शतप्रधान पुरुषार्थी बाप से पूरा वर्षा लेने का पुरुषार्थ व प्रतिज्ञा करते हैं, वो याद में रहने की रेस करते हैं और नंबर वन जाने का लक्ष्य रखते हैं। तमोप्रधान पुरुषार्थी कहते, जो तकदीर में होगा अच्छा, प्रजा बनेंगे तो प्रजा ही सही। उनके आगे माया का ऐसा विघ्न आता है जो वो रेस से ही बाहर निकल जाते हैं। आज का गीत, मुझको सहारा देने वाले तुम्हें शुक्रिया। ओम शांति। बच्चे अब सम्मुख बैठते हैं बाप का, तो जानते हैं हम जीव आत्माएं हैं। यहाँ तो जीव आत्मा ही होगी ना। जब आत्मा को शरीर नहीं है तो नंगी है, उसे अशरीरी कहा जाता। तुम तो शरीर सहित बैठे हो, है ना। आत्मा व परमात्मा जब तक शरीर में ना आए तब तक वो बोल नहीं सकते, देख नहीं सकते, कुछ कर नहीं सकते। जैसे स्कूल में समझते हो ना, हम टीचर द्वारा इंजीनियरिंग सीखते हैं, बैरिस्टरी सीखते हैं, तो ये भी तुम्हारा एम ऑब्जेक्ट रहती है। स्कूल में भी रहती है, ये भी स्कूल है ना। ये तुम्हें नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनना है, लक्ष्मी नारायण का दुनिया में जाना है। तुम बच्चे समझते हो। परमपिता परमात्मा हमको ब्रह्मा के तन से बेट राजयोग सिखाते हैं, जिस राजयोग से हम उत्तराधिकार पाते हैं। भगवान वाचो। ये तो बच्चों को समझाया है ना कि भगवान निराकार को कहा जाता। इस समय तुम्हारा ये ज्ञान प्राप्त होता है। जीवात्मा पुनर्जन्म जरूर लेती है। कोई भी सन्यासी से पूछो मनुष्य पुनर्जन्म लेते हैं, तो ऐसे नहीं कहेंगे कि नहीं लेते हैं, स्वीकार करेंगे। नहीं तो चौरासी लाख जन्म कैसे कहेंगे? पूछो तुम पुनर्जन्म को मानते हो तो ये तो बरोबर है। आत्मा संस्कार अनुसार एक शरीर छोड़ फिर दूसरा लेती है, तुम्हें समझाना है। ऐसे ऐसे करते मनुष्य चौरासी लाख जन्म नहीं परंतु चौरासी जन्म लेते हैं। उसका गलतफहमियां तुम्हें तोड़ देना चाहिए। इससे सिद्ध होता है ना, पहला जन्म जरूर बहुत अच्छा सतप्रधान होगा, सतयुग में होगा। लास्ट में छिछी तमोप्रधान होंगे, जो इस समय तुम्हारा जन्म बना हुआ है। सोलह कला से फिर चौदह कला, बारह कला होती है, अभी तो शून्य कला है। पुनर्जन्म जरूर लेते हैं, पूछना चाहिए अच्छा परमपिता परमात्मा ने पुनर्जन्म लिया है या जन्म मरण रहित है?
देखो यह पॉइंट बहुत सूक्ष्म है। अगर कहेंगे जन्म मरण रहित है तो फिर शिव जयंती सिद्ध नहीं होती, क्योंकि शिव जयंती तो होती है संसार में। कहेंगे शिव जयंती तो मनाई जाती है ना, समझाया जाता है, हाँ शिव जयंती है, परंतु जन्म के साथ फिर मरना जिसको कहा जाता वो परमपिता परमात्मा का नहीं है। अगर मरे तो फिर पुनर्जन्म लेंगे, तो बाप कभी पुनर्जन्म नहीं लेते हैं। बाप कहते हैं मैं तो अजन्मा अभोक्ता अजूनी संभवा, मेरा कोई माता पिता भी नहीं, मेरा कोई गुरु गोसाई भी नहीं। वो इस तन में, ब्रह्मा तन में एक ही बार आते हैं, जब कलयुग का अंत सतयुग का शुरू होता है, बस फिर पुनर्जन्म में नहीं आते, जरूरी नहीं। परमपिता परमात्मा पुनर्जन्म रहित है अवश्य। वो कब तमोप्रधान से शतोप्रधान से तमोप्रधान नहीं बनते हैं, जो मनुष्य के लिए होता है। आत्माएं तो सब जन्म मरण में आते हैं, आते आते पतित बन जाते हैं, फिर बाप आते हैं पावन बनाने। तो एक एक को तो रहना चाहिए ना, सब मनुष्य को पतित से पावन बनाने के लिए, तो करिस तुल्य से हीरे तुल्य बनाने के लिए वो कर्म ड्रामा में परमपिता परमात्मा को दिया गया है, कोई मनुष्य को नहीं। इसमें सिद्ध होता है आत्मा ही पतित होती है, आत्मा ही पावन होती है। आत्मा पावन तो पावन आती है ऊपर से, अपने घर से, फिर माया पतित बना देती है। इसका भी ड्यूरेशन है। सो, तो जब आते हैं तब तो सतोप्रधान रहते हैं। बाप कभी भी बच्चों को गंदी मत नहीं दे सकते हैं। बाबा ट्रूथ है, गॉड इज ट्रूथ कहते ना। इस समय के पतित मनुष्य पतित मत देते हैं। तो अब पावन बाप कहते हैं कि पतित नहीं बनो, अर्थात विकारों में नहीं जाओ। रावण की मत से दुखधाम बन गया है ना, पहले सुखधाम था, ऐसे नहीं बाप ही सुख देते, सुख दुख देते हैं, नहीं, ये गलत फहमियाँ है, ये बहुत अज्ञानता है। बाप कभी बच्चों को दुख की मत दे ही नहीं सकता, माया ही दुख देती है। उस माया पर जीत पाने से ही तुम जगत जीत बनते हो। ये तुम्हारे लिए बड़ी शिक्षा है। मनुष्य माया का अर्थ भी नहीं समझते हैं, वो धन को माया कह देते हैं, इसीलिए वो धन को तो छूने से भी तैयार नहीं है, कहते हैं ना। तो इनको माया का नशा बहुत चढ़ा हुआ है, परंतु माया तो अर्थों को नहीं, धन को नहीं, तो बल्कि पांच विकार को कहा जाता है। जो पांच विकार नारी में भी है, पांच विकार पुरुषों में भी है। अगर पांच विकार का नशा है तो माया एकदम खा जाती है। तो ये भी ऑर्डिनेंस बाबा हमें समझाते हैं, सावधानी देते हैं। सतयुग त्रेता में माया का नशा होता नहीं, वहाँ रावण का बोत बनाकर जलाते नहीं, बोत कोई दुश्मनों का बनाया जाता है। रावण राज्य शुरू होता है आधा कल्प से, देह अहंकार आने से फिर और विकार आ जाता है। शास्त्रों में कोई ये बात नहीं है, लिखा हुआ है ना, देवताई वाम मार्ग में अर्थात विकारों में जाते हैं, माया के वश होने से परवश हो जाते हैं, परमत पर चलते रहते हैं।
अभी तुम चलते हो श्रीमत पर, श्रीमत द्वारा ही तुम श्रेष्ठ बनते हो। परमत माना माया की मत, श्रीमत माना परमपिता परमात्मा की मत। श्री अर्थात श्रेष्ठ मत है एक बाप की, वो हमारा टीचर भी है, वो हमारा सदगुरु भी है, वो है परमत रावण की मत। इसलिए बाप ने कहा है आसुरी संप्रदाय सब रावण की जंजीरों में दुखी है, मैं आया हूँ तुमको छुड़ाने के लिए। तो ये बड़ा काम बाबा करते हैं इस समय। मनुष्य ने तो सतयुग की आयु लाखों वर्ष समझ लिया है, तो तुम हिसाब किताब बताते हो लाखों वर्ष नहीं, केवल पाँच हजार वर्ष। पाँच हजार वर्ष कैसे है? क्राइस्ट को देखो दो हजार वर्ष हुआ, बुद्धों को देखो बाईस सौ पचास वर्ष हुआ, फिर इस्लामी को देखो तो पच्चीस सौ वर्ष हुआ, सबको मिला करके देखो आधा कल्प हुआ, अर्थात मैक्सिमम तो ढाई हजार वर्ष हुए है ना, इसको आधा कल्प कहते हैं। बाकी आधा कल्प कहाँ? तो इनके पहले तो आधा कल्प था, ढाई हजार साल था, तो देवताओं का राज्य था, फिर देवताओं को लाखों वर्ष कैसे कह सकते? ये तो संभव नहीं। तो इतने वर्ष होने होते फिर तो मनुष्य बहुत हो जाएंगे ना, इतने तो होता नहीं। अभी तो प्रैक्टिकल प्रमाण तुम देखते हो पाँच हजार वर्षों में ही करोड़ों मनुष्य हो जाते हैं। कहते भी है ना, क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले भारत में आदि सनातन देवी देवता धर्म था। तो बाइबल में जेनेसिस चैप्टर टू में ये तो ये उल्लेख है, ये व्याख्या है। तो इसमें हमें सिद्ध करना है। तो ये ड्रामा का ड्यूरेशन पाँच हजार साल है, पाँच हजार वर्षों पूरे हो जाता है। नाटक पूरे तो होते हैं ना, तो स्थूल नाटक भी देखो एक समय पूरा होता है, बीच में इंटरवल पड़ता है। इन बातों को कोई जानते नहीं। वास्तव में बेहद का भी ड्रामा होता है, ये ड्रामा अभी खत्म होने वाले हैं। मैं जो हो जैसा हो, यो चक्र कैसे फिरता है तो कोई जान ना सके, क्योंकि कोई स्कूल कॉलेज में ये पाठ पढ़ाते नहीं। स्वयं भगवान आकर के ये बच्चों को पढ़ाते हैं, बच्चे मैं जो हूँ जैसा हूँ तो मुझे वही समझ करके मुझे याद करो। जन्म जन्म का विकर्म तुम्हारा भस्म होगा। बाप ही समझाते हैं, यह है गीता, तुम्हारा जीवन का गीत है। बाबा ने आकर सहज राजयोग सिखाया था, तो तब उनका गीता रखा गया नाम। जैसे क्राइस्ट ने सिखाया तो उनका नाम बाइबल रखा है। यो अनादि नाम रखे हुए हैं तो वो रिपीट होते हैं। ये बात समझना चाहिए ना। बाबा तो बूढ़ा बुढ़ियों को भी समझाते हैं, यह बहुत सहज बात है। सिर्फ बाप और वर्षे को याद करो, तुम्हारे लिए कोई पेचीदा बात नहीं है। बच्चा पैदा हुआ, गोवा बारिश पैदा हुए, तो ये सहज बात को समझने के लिए तुम, तुम्हें कोई हैरानी का कोई बात नहीं, इजीली तुम समझ सकते हो। तुम समझते हो हम बाबा की बारिश है, पाँच हजार वर्ष बाद फिर से मिलने आए हैं। घड़ी घड़ी पाँच हजार वर्ष ही कहेंगे, दो तीन वर्ष पीछे आने वाले भी कहेंगे हम पाँच हजार वर्षों बाद फिर से आए हैं। यह बड़ी गुज्झ बात है। सभी का बुद्धि का ताला खोला नहीं, इसीलिए तो ये ज्ञान उनको समझ में नहीं आता। बाबा पूछते हैं आगे कभी मुझसे मिले हो? कहते हैं हाँ बाबा। आत्मा इस मुख द्वारा कहती है हम पाँच हजार वर्ष पहले आपसे मिले थे, आप इस तन द्वारा शिक्षा देने आए थे। जो पक्का पक्का बच्चे समझते हैं हम बाप से बेहद का वर्षा लेने बैठे हैं, हम बेहद के बाप के बने हैं ब्रह्मा द्वारा, तो उसको पक्का कहेंगे। बाबा कहते हैं मुझे पहचानते हो, मैं तुम्हारा बाप हूँ, टीचर हूँ, तुम्हारा सदगुरु हूँ। कहेंगे हाँ बाबा, हम आत्माओं का आप परमपिता परमात्मा बाप हो। तो बाप ही कहते हैं तुमको हमने स्वर्ग में भेजा था, याद है, वर्षा दिया था, फिर माया ने ये तुम्हारा राजत्व छीन लिया, अब मैं फिर देने के लिए आया हूँ। मैं तुम्हारे लिए, तुम्हारी ये पराजित का बारे में तुम्हारी ऊपर मैं कोई असंतुष्ट नहीं हूँ। माया वर्षा छीनती है, बाप तुम्हें देता हो। ये तो अनेक बार खेल हो चुका है, होता रहेगा, अगले कल्पों में भी होगा, तो इसका अंत तो नहीं है, ये ड्यूरेशन चलता ही रहता है। बाप के बनते हैं, फिर कोई सगे कोई लगे बनते हैं, कोई सौतेले कोई मातेले बनते हैं, कच्चे पक्के तो है ना, तो पक्के को भी माया एकदम जीत लेती है। यज्ञों में ऐसा बहुत उदाहरण है। बच्चे कहते हैं बाबा हम जहाँ तक जिएंगे आपसे वर्षा जरूर लेकर के छोड़ेंगे। विकर्म का बोझा सिर पर बहुत है, तो जितना तुम याद में रहेंगे ना, उस योग अग्नि से तुम आत्मा परमात्मा से पुण्य आत्मा बनती जाएंगे। आग चीज को पवित्र बनाती है ना, तुम्हारी है योग अग्नि। यह है बेहद का यज्ञ, अविनाशी अश्वमेध रुद्र गीता ज्ञान यज्ञ, जो बेहद के सेठ ने रचा है परमपिता परमात्मा। तो इतना समय कोई भी यज्ञ चलते नहीं दुनिया में। दुनिया में देखो पाँच सात रोज बा एक महीना तक यज्ञ चलती है। तुम्हारा ये यज्ञ तो कितना सालों से चलते आया और कितना साल तक चलेगी। बाप सुनाते ही रहते, सुनाते रहते हैं, तो मुरली तुम्हें मिलते ही रहते हैं, कहते हैं ना, तो भूल मत जाना। इसलिए सिर्फ मुझे याद करो, सिर्फ मुझे याद करो, तुम्हारा जन्म जन्मांतर के विकर्म का बोझा काटता जाएगा। कोई सन्यासी विद्वान आदि को ऐसे कहने आएगा नहीं, भगवान वाचो मुझ बाप को याद करो। कोई देहधारी को ये बाप कहने का हक नहीं है। जरूर आया हुआ है परमपिता परमात्मा, तब तो कहते हैं ना मुझे याद करो। बाबा कहते हैं अब तुमको वापस जाना है, मेरे साथ वापस जाना है, मैं आया हूँ तुम्हें लेने के लिए। तुम्हारी आत्मा इस समय बहुत पतित बन गया है, करी तुल्य बन गया है। अब तुम जानते हो ना, योग से हम पावन बनते जाएंगे। ये विधि बाबा बताते हैं।
बाप कहते हैं ज्ञान अमृत पीकर पावन स्वर्ग का मालिक बनो। ये तुम्हारे लिए अभी बहुत मौका है। यह साजन तुम सब सजनियों को पावन बनाने आए हैं। तुम्हारे कितना सौभाग्य है ना। कहते हैं मुझे निरंतर याद करो। तुम्हारी ही प्रतिज्ञा है ना कि आप जब आएंगे ना और संग तोड़ तुम संग जोड़ेंगे। तुम ही प्रतिज्ञा किया, अब मैं आया हूँ, मुझसे अभी संग जोड़ो, तुम पर बारी जाएंगे। प्रतिज्ञा किया ना। स्त्री पुरुष पर, पुरुष स्त्री पर बलिहार होते हैं। यहाँ है बाप पर बलिहार जाना। शादी में एक दो पर बलिहार जाते हैं, तब तो परिवार बनते हैं। अब बाप कहते हैं मनुष्य पर बलिहार नहीं जाना, वो अभी कैंसिल करो। तुम्हारी प्रतिज्ञा है आप पर बलिहार जाएंगे, आप हमारी पर बलिहार होना। बाबा कहते हैं तुम बलिहार जाओ तो एक और जन्म तुमको यह सदा सुखी बना दूंगा, ये मेरा बलिहार है। करके तो देखो कितना भारी वर्षा है ना। और बाबा कहते हैं मैं तुमको वर अर्थात वर्षा देता हूँ, सिर्फ तुम निरंतर मुझे याद करो, श्रीमत से ही तुम श्रेष्ठ बनेंगे, ये भूलो मत। ये लक्ष्मी नारायण का चित्र भी घर में रख दो। हम बाप से फिर से वर्षा ले रहे हैं, ये नशा तुम्हारा रहेगा। बाप परमधाम से आया हुआ है, परंतु माया चील भी कम नहीं है, पंजा मार देती है। सबकी बात नहीं है, नंबर बार है। कोई कोई का ऐसा होता है। कोई तो एकदम भूल जाते हैं कि हम बाप से वर्षा लेते हैं, यहाँ बैठे हैं तो नशा चढ़ता है, यहाँ से बाहर निकला भूल गया, फिर सुबह को रिफ्रेश होते हैं, फिर सारा दिन भूल जाते हैं। चार पाँच वर्षों अच्छी सर्विस करने वाले भी आज देखो योग्य में है नहीं। कुछ अवज्ञा की तो माया ने जोर से थप्पड़ मारा और चले गए। तो बाबा कह देते हैं बच्चे माया बहुत कड़ी है, अवज्ञा करने से माया एकदम गिरा देती है। इसलिए गाया जाता है चरे तो चाखे प्रेम रस और गिरे तो चकनाचूर। देखते हो ना कैसे चकनाचूर हो जाता है। वैकुंठ में तो जरूर चलेंगे, परंतु पद में नंबर बार तो है ना। भल वह सब सुखी रहते हैं, फिर भी मर्तबा में तो फर्क हो जाता है, रात दिन का फर्क हो जाता है। स्कूल में देखो मर्तबा पाने के लिए तो पुरुषार्थ करते हैं ना, ऐसे नहीं प्रजा ही सही तो जो तकदीर में होगा वही सही नहीं, इसको तमोप्रधान पुरुषार्थ कहा जाएगा। सतोप्रधान उनको कहेंगे जो बाप से पूरा वर्षा लेने का पुरुषार्थ और प्रतिज्ञा करते हैं। यो तो घोर दौर है ना, सब नंबर वन तो नहीं जाएंगे, नंबर क्रम होगा। तो यो ह्यूमन रेस है। माया ऐसा विघ्न डालती है जो एकदम रेस से निकाल देती है। तुम्हारी ह्यूमन रेस है। आत्मा कहती है हम बहुत दुखी हुए हैं, शरीर लेते लेते बहुत तंग हुए हैं। कहते हैं अब बाबा के पास जाए, तो बाबा ने युक्ति तो बतलाई हुई है, बाबा हम आपकी याद में रहेंगे, जितना टाइम निकाल सको उतना अच्छा है, ये तुम्हारा मर्जी है। जैसे गवर्नमेंट की सर्विस में भी देखा जाता है ना, आठ घंटा रहते हैं ना, तो इसमें भी तो आठ घंटा रहो।
सृष्टि को स्वर्ग बनाना कितना भारी सर्विस है ना, कितना बड़ा काम भगवान को और तुम बच्चों को मिला हुआ है। दोनों मिला करके करेंगे तो सिर्फ बाप को याद करो और सुखधाम को याद करो, बस आठ घंटा सर्विस का तो पूरा वर्षा पाएंगे। ऐसे याद करते करते तुम्हारी विकर्म विनाश होंगे। आठ घंटा तुम इस सर्विस में दो, दे करके देखो, बाकी सोलह घंटा तो तुम फ्री हो ही ना। जितना हो सके घड़ी घड़ी याद करो। याद तो कहा ही कहाँ बैठ करके कर सकते हो, इसीलिए कोई तो परमानेंट जगह चुनने का कोई ज़रूरी नहीं। तो इससे अच्छा टाइम तुमको सवेरे मिलेगा। सबसे तो टाइम सवेरा का टाइम है। सिंधी में कहते हैं सवेल सुमन सवेल उथन, सवेरे अर्थात जल्दी सोना तो जल्दी सवेरे उठना, यह गुण मनुष्य को बड़ा करता है। अज्ञानी लोग आठ घंटा नींद करते हैं, तुम्हारी नींद आधी होनी चाहिए, चार घंटा नींद बस, कर्मयोगी तो हो ना। रात को दस बजे सो जाओ, दो बजे उठो, शिव बाबा को याद करो। दो बजे नहीं उठ सकते हो तो तीन बजे उठो, चार बजे उठो, तो ये तुम्हारे लिए बहुत बरकत होगी। वो फर्स्ट क्लास समय है, एकदम शांति रहती है, सभी अशरीरी बन जाते हैं। उस समय सन्नाटा बहुत होता है, साइलेंस वर्ल्ड बन जाता है, जैसे कि मूलवतन हो जाती है ये दुनिया, ऐसे लगता जैसे सब मरे पुरे हुए हैं, तुम जागरण कर रहे हो। उस समय तुम बाबा को याद करेंगे तो फिर वो पक्की याद हो जाएगी। बाबा का भी तुम्हारा ऊपर दृष्टि रहेगी। अमृत वेले की याद अच्छा असर करती है। बाबा बहुत करके रात को जागते रहते हैं। स्थूल काम में आने से माथा भारी होता है। सूक्ष्म सर्विस में थकावट नहीं होती, कमाई थोड़ी ही थकाएगी, कमाई से तो खुशी होगी ना। तो सवेरे सवेरे उठ करके याद करने से बड़ी कमाई होती है। अंतिम समय में देखेंगे तो हमारा तो बहुत रोजगार हुआ है, कमाई हुआ है। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार एक नंबर, सवेरे अमृत वेले उठ अशरीरी बन बाप को याद करने का अभ्यास करना है। पूरा वर्षा लेने के लिए याद की रेस करनी है, कम से कम आठ घंटा याद जरूर करना है। नंबर दो, एक बाप पर पूरा बलिहार जाना है। परमत बा मनमत पर ना चल, एक बाप की श्रेष्ठ मत पर चलना है। वरदान, रूहानी एक्सरसाइज द्वारा वेट को समाप्त करने वाले समान और समीप भव। रूहानी एक्सरसाइज अर्थात अभी अभी निराकारी, अभी अभी अव्यक्त फरिश्ता, अभी अभी साकारी कर्मयोगी, अभी अभी विश्व सेवादारी। ऐसे एक्सरसाइज रोज करो तो व्यर्थ का जो बोझ है वो समाप्त हो जाएगा।
जब बोझ समाप्त हो, माशुक समान डबल लाइट बनो, तब जोड़ी अच्छी लगेगी। यदि माशुक हल्का हो और आशिक भारी हो तो जोड़ी अच्छी नहीं लगेगी। रूहानी माशुक आशिकों को कहते हैं। बच्चे समान बनो, समय पे बनो। स्लोगन, अपने जीवन रूपी गुलदस्ते द्वारा दिव्यता की खुशबू फैलाना ही गुण मूर्त बनना है। ओम शांति।